Hello everyone, welcome to Techpur Info. This is Sanjay Chaudhary. Today I will discuss about NIMCET 2023. जैसा कि आप सभी लोगों को मालूम है कि NIMCET 2023 का रिजल्ट आ चुका है। जिनके रैंक अच्छे आए हुए हैं उनको मेनी मेनी कॉन्ग्रेचुलेशंस, एंड जिनके खराब नंबर आए हुए हैं या खराब रैंक आए हुए हैं या ऐसे बच्चे जिनको एक्सपेक्टेशन कुछ और थी लेकिन रैंक कुछ और आए हुए हैं, उनको ज़्यादा चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। उन्हीं के लिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ जिसमें मैं डिटेल में डिस्कस करूँगा कि किस कॉलेज में कितने कट ऑफ पर कौन सी कैटेगरी में आपको कॉलेज मिल सकता है। इन सभी पॉइंट्स पे हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा इस वीडियो में हम चार कॉलेज के, यानी कि फर्स्ट में एनआईटी, जितने भी NITs हैं, सेकंड पे एससीयू यानी कि हैदराबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी, थर्ड पे आपका HBTU Harcourt Butler technical university and fourth पे आईपीयू यानी कि इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी के बारे में डिस्कस करूंगा। ये जो वीडियो होगा ये चार पार्ट में डिवाइड होगा। पहला जो वीडियो होगा एनआईटी के लिए, सेकंड होगा एससीयू के लिए, थर्ड होगा आईपीयू के लिए एंड फोर्थ होगा एचबीटीयू के लिए। तो सीक्वेंस आपका कुछ भी हो सकता है, लेकिन चार पार्ट में वीडियो होगा एंड सारे पार्ट्स को देखना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। और चार पार्ट में करने का मकसद ये है कि वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा था, जिसकी वजह से मुझे चार पार्ट में करना मजबूरी हो गई। तो अब ज़्यादा मैं डिस्कस नहीं करूंगा। कट ऑफ की तरफ हम आते हैं, ठीक है। पहला जो है हमारा है that is NIT. First video हम डिस्कस कर रहे हैं। इसमें NITs में अगर बात करूं तो NITs में दो तरह के हमने कट ऑफ रखे हुए हैं। पहला जो कट ऑफ है दैट इज टॉप फाइव NITs के, यानी कि ऐसे बच्चे जिनके रैंक अच्छे आए हुए हैं उनको उम्मीद है कि हमें टॉप फाइव NITs मिल जाएंगे। तो क्या कट ऑफ जाना चाहिए था या क्या कट ऑफ होगा जिसके बेसिस पे टॉप फाइव NITs मिल जाएंगे। सेकंड जो है दैट इज एनी एनआईटी, जिनकी ये उम्मीद है, ये एक्सपेक्टेशंस हैं कि कोई ना कोई एनआईटी मिल जाए एटलीस्ट, तो उनके लिए भी मैं डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि टॉप फाइव NITs का Expected Cut-off 2023 का क्या होगा। तो ये आपको दिख रहे हैं ओपन, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी, एससी, एसटी, ठीक। ओपन का मतलब आप समझ रहे होंगे, ठीक है।
तो अगर टॉप फाइव NITs में जाना है और आपके रैंक 320 से 350 के बीच में है या इतना तक है, तो आपके पास बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आपको टॉप फाइव NITs मिल जाए। सेकंड ईडब्ल्यूएस की बात करूं, अगर 400 के आसपास रैंक है दो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपको टॉप फाइव NITs मिल जाए। जो बच्चे ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर से हैं, अगर उनके रैंक 500 के आसपास हैं तो उनको बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, हायर चांसेस हैं कि उनको टॉप फाइव NITs मिल जाएंगी। एससी की बात करूं तो 2700 के आसपास चांसेस हैं एंड एसटी की बात करूं तो 7000 के आसपास अगर रैंक है तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि they can get NITs, top five NITs। अब टोटल जो NITs में सीट है वो आपको पता होगा 813 सीट है, 813 सीटों पे ही एडमिशन होने वाला है। अगर आप चाहते हैं कि कोई ना कोई NITs मिल ही जाए, चाहे वो खराब हो चाहे अच्छा हो, ये हमारे लिए मैटर नहीं करता है। तो आपको अगर टैग चाहिए, इन शॉर्ट अगर मैं बोलूं टैग चाहिए, तो आप इस इस रैंक के बेसिस पे अपने आप को एक उम्मीद दिखा सकते हैं कि आपको चांसेस हैं मिलने के। ओपन में अगर आपका 600 620 के आसपास रैंक है तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आपको कोई ना कोई NITs मिल जाए। ठीक है, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन की बात करूं तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता ओपन और ईडब्ल्यूएस में, तो 640 के आसपास तक रैंक वालों को मिलेगा। ओबीसी बहुत जाएगा तो 700 जाएगा, इससे ऊपर नहीं जा सकता है। एससी एसटी की बात करूं तो साढ़े पैंतीस सौ एस सी का एंड एसटी का साढ़े सात हजार के आसपास जाएगा। ये कट ऑफ जो मैंने बताई है that is expected cut off, most of the chances हैं कि इसी के अराउंड रहेगा। दो चार नंबर्स में आगे पीछे नहीं कर सकता हूं, दो चार दस या पंद्रह के आसपास। लेकिन अगर मैं ओपन ईडब्ल्यूएस एंड ओबीसी की बात करूं किसी भी NITs के लिए, तो ये जो कट ऑफ होगा ज्यादा डिफरेंस नहीं आएगा जो मैं बता रहा हूं, क्योंकि लास्ट ईयर जो मैंने Expected Cut-off बताई थी उसी के अराउंड गया है, 15-20 रैंक के इधर उधर हुआ था बस, इससे अधिक नहीं हुआ था। तो जो मैं बता रहा हूं उस बात को आप ध्यान से सुनिएगा। जो मैं रैंक बता रहा हूं ये आपका सारे राउंड को इंक्लूड करने के बाद बता रहा हूं, ये नहीं कि राउंड वन के बाद या राउंड टू के बाद, नहीं, राउंड वन टू थ्री सबका इंतजार करना पड़ेगा, उसके बाद की बात मैं बता रहा हूं। ये इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करेंगे। हमारा जो पार्ट टू थ्री एंड फोर है उसको जरूर देखिएगा, जिससे आपकी जो उम्मीदें हैं वो शायद और टाइम तक जिंदा रह सके और आपको एक और उम्मीद शायद मिल जाए। शायद आपको NITs में ना मिल पाए, आईपीयू मिल जाए, एसयू मिल जाए, एचबीटीयू मिल जाए, किसी में उम्मीद आपको जग रहा हो तो अपनी उम्मीद को जगा के रखिए, वो बहुत ज़रूरी है। अभी तक आपने एग्जाम दिया है मेहनत करके, अभी तक आपने काफ़ी मेहनत की है, तो अब समय आ गया है थोड़ा सा पेशेंस रखने का, जिससे आपको एक सही कॉलेज जब मिल जाएगा फिर आपको टेंशन नहीं होगी। ठीक है, वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। Thank you for watching, we will meet in our next video.